मध्य प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव में भले ही अभी तीन महीने का वक्त हो, लेकिन उम्मीदवार घोषित करने का दौर शुरू हो गया है। बहुजन समाज पार्टी ने प्रत्याशियों की पहली सूची जारी कर दी है। इसमें कुल सात नाम हैं। इस सूची में विंध्य की चार सीटें हैं, बुंदेलखंड की दो हैं और चंबल की एक सीट। बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रमाकांत पिप्पल ने बहुजन समाज पार्टी की ओर से मध्य प्रदेश के सात प्रत्याशियों की अधिकृत घोषणा कर दी है। प्रदेश अध्यक्ष के मुताबिक राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती के आदेश के अनुसार उम्मीदवारों की प्रथम सूची जारी कर दी गई है। सात प्रत्याशियों में से तीन उम्मीदवार ब्राह्मण, एक दलित, एक ठाकुर, जबकि दो पटेल समुदाय से आते हैं। बड़ी बात यह है कि दमोह जिले की पथरिया विधानसभा सीट से वर्तमान विधायक रामबाई सिंह परिहार का नाम पहली लिस्ट में नहीं है। इस सूची में छह प्रत्याशी सामान्य वर्ग के घोषित किए गए हैं, जबकि एक अनुसूचित जाति वर्ग से प्रत्याशी घोषित किया गया है। बहुजन समाज पार्टी द्वारा जारी की गई सूची में दो प्रत्याशी रीवा जिले की सीट के हैं, जबकि दो सतना, एक छतरपुर, एक निवाड़ी और एक मुरैना जिले की सीट से है। बहुजन समाज पार्टी की पहली सूची में मुरैना जिले की दिमनी विधानसभा सीट से बलवीर सिंह दंडोतिया को मैदान में उतारा गया है। इसके अलावा निवाड़ी सीट से अवधेश प्रताप सिंह राठौड़ चुनाव लड़ेंगे। इसी तरह छतरपुर की सामान्य सीट से रामराज पाठक बीजेपी और कांग्रेस को चुनौती देंगे। इसी प्रकार सतना की रेगांव सीट से देवराज अहिरवार और रामपुर से मणिराज सिंह पटेल चुनावी रण में अपना भाग्य आजमाएँगे। बहुजन समाज पार्टी ने रीवा के सिरमौर से विष्णुदेव पांडे तथा सेमरिया से पंकज सिंह को मैदान में उतारा है। सतना जिले की रामपुर बघेलान सीट से रिटायर्ड तहसीलदार मणिराज सिंह पटेल को प्रत्याशी घोषित कर दिया गया है। इस सीट पर वर्तमान में विक्रम सिंह भारतीय जनता पार्टी से विधायक हैं। यहां से 2008 और दो के चुनाव में बहुजन समाज पार्टी चुनाव जीत चुकी है। रीवा जिले की सिरमौर विधानसभा सीट से बहुजन समाज पार्टी ने सेवानिवृत्त पुलिस उप अधीक्षक विष्णुदेव पांडे को उम्मीदवार बनाया है। वर्तमान में इस सीट से भारतीय जनता पार्टी के दिव्यराज सिंह विधायक है।